बुजुर्गों द्वारा बताए जरूरी नियम तैंतालीस। नंबर एक, प्लास्टिक के कप में चाय नहीं पीनी चाहिए। नंबर दो, जुकाम से निजात पाने के लिए थोड़ा सा गुड़ लेकर आग में डाल दे और इससे निकलने वाला धुआं संगे जुकाम में जल्दी आराम आ जाएगा। नंबर तीन, अगर पांव की एड़ियां फट जाए तो मोमबत्ती की मोम एड़ियों पर लगा दें, इससे एड़ियों में आराम आ जाएगा। नंबर चार, खून की कमी दूर करने के लिए गाजर और चुकंदर का जूस निकालकर पिएं। नंबर पाँच, एक गिलास पानी में जीरा पाउडर, काला नमक और सफ़ेद नमक मिलाकर पीने से भूख बढ़ने लगती है। नंबर छः, अपच, सूजन और अन्य पाचन संबंधी समस्याओं से राहत पाने के लिए अदरक की चाय, सौंफ के बीज या पुदीने का सेवन करना चाहिए। नंबर सात, गले में खराश को शांत करने के लिए गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डालकर गरारे करें। नंबर आठ, मतली और उल्टी से राहत पाने के लिए अदरक, पुदीना या सौंफ का सेवन करें। नंबर नौ, कपड़ों पर चुंगम चिपक जाती है, सिरके को उबाले, उस पर डाले और फिर उसे मले, गोंद लगभग तुरंत उतर जाएगा। नंबर दस, आलू और प्याज को एक साथ ना रखें, इससे आलू में आंखें आ जाती हैं। नंबर ग्यारह, सिर से डैंड्रफ दूर करने के लिए नीम के पत्तों को पीसकर इसमें नींबू का रस मिला ले। अब इन दोनों को मिलाकर एक पेस्ट तैयार करें और इस पेस्ट को स्कल्प पर लगाएं और आधे घंटे तक इसे ऐसे ही छोड़ दें। इसके बाद बालों को धो ले। नंबर बारह, मसूड़ों से खून आने पर एक चम्मच तिल को कुछ दिन चबा चबा खाने से लाभ होता है। नंबर तेरह, संतरे के रस में नमक व काली मिर्च डालकर कुछ महीने पीने से नज़र की कमजोरी दूर हो जाती है। नंबर चौदह, हल्दी को सरसों के तेल में मिलाकर शरीर पर लगाने से सभी प्रकार के चर्म रोग ठीक हो जाते हैं। नंबर पंद्रह, दांत में दर्द होने पर अदरक का टुकड़ा नमक के साथ दांत के नीचे दबाने से आराम मिलता है। नंबर सोलह, टमाटर का रस चेहरे पर लगाने से दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। नंबर सत्रह, सरसों का तेल कुछ दिन नाभि में लगाने से होठ नहीं फटते। नंबर अठारह, तुलसी की माला पहनने से मलेरिया, प्लेग, खटमल और मच्छर से बचा जा सकता है। नंबर उन्नीस, अनार का छिलका पीसकर पानी के साथ सेवन करने से स्वपन दोष की शिकायत दूर होती है। नंबर बीस, दिल की धड़कन बढ़ती हो तो सेब का मुरब्बा सुबह खाली पेट सेवन करने से लाभ होता है। नंबर इक्कीस, गर्म दूध में हल्दी पाउडर डालकर कुछ दिन पीने से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है।
नंबर 22, मुंह में छाले होने पर टमाटर के रस में पानी मिलाकर दिन में दो तीन बार कुल्ला करने से लाभ होता है। नंबर तेईस, तुलसी के रस में शहद मिलाकर कुछ दिन पीने से चक्कर आने दूर हो जाते हैं। नंबर चौबीस, पिस्ता खाने से दिमागी ताकत बढ़ती है। नंबर पच्चीस, सर्दियों के मौसम में खास तौर पर हरी सब्जियों को अपनी डाइट में शामिल करें। इससे आपको शरीर के लिए जरूरी कई पोषक तत्व मिल जाते हैं। पालक, मेथी, बथुआ, सरसों कुछ ऐसी हरी सब्जियां हैं जो सर्दियों के मौसम में आसानी से मिल जाती हैं। नंबर 26, बालों की देखभाल के लिए तेल से मसाज बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आप जैतून यानी ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ध्यान रहे कि तेल बालों की जड़ों पर लगे। नंबर 27, सर्दियों में रूखी त्वचा की एक वजह शरीर में पानी की कमी भी हो सकती है, क्योंकि सर्दियों में प्यास कम लगती है, इसीलिए ज्यादातर लोग पानी पीना भूल जाते हैं। इसीलिए सर्दियों में भी खूब पानी पिए। नंबर 28, सर्दियों में रात को सोने से पहले गुनगुने सरसों के तेल से पाव में मालिश करने से आंखों की रोशनी बढ़ती है और दिमाग तेज होता है। नंबर 29, एलोवेरा जेल में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर पेस्ट बनाएं और इसे अपने चेहरे पर लगाएं। ऐसा करने से आपकी स्किन निखरू। एलोवेरा जेल में एक चम्मच चुकंदर का रस मिलाकर चेहरे पर मालिश करने से गुलाबी निखार आता है। नंबर 31, रोजाना चार पाँच नीम के पत्ते खाली पेट चबाने से डायबिटीज दूर हो जाती है। नंबर 32, दूध में छुआरे उबालकर सेवन करने से दुबला व्यक्ति भी मोटा होने लगता है। नंबर 33, चीकू में विटामिन ए भरपूर मात्रा में पाया जाता है। यह आंखों को सेहतमंद बनाए रखने में मदद करता है। नंबर 34, पान के पत्तों का पेस्ट बनाकर माथे पर लगाएं और सूखने पर धो लें। इससे सिर दर्द में राहत मिलेगी। नंबर 35, रोजाना तीन चार करी के पत्ते चबाकर खाएं। इससे डायबिटीज से राहत मिलेगी, वजन घटेगा और हार्ट हेल्दी रहेगा। नंबर 36, ज्यादा देर तक हिचकी आने पर अदरक का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसने से आराम मिलता है। नंबर सैंतीस, पानी में नींबू निचोड़ कर पीने से सिर दर्द में राहत मिलती है। नंबर अड़तीस, देसी घी से आंखों के निचले हिस्से पर लगाने से डार्क सर्कल की दिक्कत दूर हो जाती है। नंबर उनतालीस, चेरी का सेवन करने से हाथों पैरों की हड्डियों में होने वाले दर्द व हड्डियों की समस्याओं से निजात मिलती है। नंबर चालीस, दही में तुलसी का रस मिलाकर पीने से वजन घटता है, साथ ही स्किन में चमक आती है। नंबर इकतालीस, एक चम्मच शहद में पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर सेवन करने से खांसी में आराम आ जाता है।
नंबर बयालीस, रोजाना सुबह उठकर मुंह में पानी भरें और फिर पानी से अपनी आंखों पर छींटे मारे, इससे आंखों की रोशनी बढ़ती है। नंबर तैंतालीस, पैरों के तलवों पर सरसों के तेल से मालिश करने से आंखों को बहुत फायदा मिलता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।